मौर्निंग में साड़े आट बचे रेडी होकर हम इंदरापुरम गाजियाबाद के फेमस स्ट्रीट फूड स्टॉर माहोर पोह सेंटर पहुँच गए यहां का पोह इशू और मेरे को बहुत जादा पसंद है तो आज सेटेडे वीकेंड होनी के वज़े से हमने कनोट प्लेस पर हनुमान मंदिर, मंगला साहिब, गुर्दवारा और इंडिया गेट घूमने का प्लान बनाये हुआ तो पोहे का प्रेकफास करने के बाद हम कनोट प्लेस के पास प्राचीन हनुमान मंदिर पहुँचकर हमने हनुमान जी के दर्शिन किये और दर्शिन करने के बाद हमने यहां की फेमस पुलड़ की चाय का आनंद उठाया बहुत अतेश्टी बहुत बढ़ी अचाय है यहां की तो चाय पीने के बाद हमने यहां से पांच मिनट की वॉक करी और वॉक करते हम पहुँच गए बंगला साहे गुर्द्वारे का बंगला साधे के बंगला सुर्द्वारे का बंगला रंगला साहे यहां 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 जब यहां जड़ां लिजो को जन्री करते हैं अघए लग만Little लिभक का मेरी का बचलिक बचले चलाओन and भ कव यॉॉ कवेश लगा हुआ जा ह路 एक पाफ हा लग्सेदित झाल झाल बंगला साहिब गुर्दवारे में दर्शन करने के बाद हमने 60 रुपए में इंडिया गेट जाने के लिए आटो लिया और 10 मिनट में हम कर्तब विपत इंडिया गेट पहुँच गए इंडिया गेट लगबग दो साल कोविट डूरेशन में आम लोगों की विजिट के लिए बिल्कुल ही बंग था क्योंकि यहाँ पे सिंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट के रिनुवेशन का वर्क चल रहा था यह पूरी लोकेशन अब बिल्कुल रिवैम हो चुकी है इसलिए आप लोग एक बार अब इस जगए इंडिया गेट और करतब विपत जरूर विजिट करिए प्रोजेशन अब आप लोग प्रोजेशन अब बिल्कुल रहा था प्रोजेशन अब लोग प्रोजेशन अब बिल्कुल रहा था इंडिया गेट के केमपस में इशु को चिल्रन पार्ग दिखाई दे गया तो इशु ने कहा कि भई चिल्रन पार्ग भी जाना है तो सेंटल विश्टा प्रोजेट के अंतरगत ये चिल्रन पार्ग का भी रिनोवेशन हुआ है तो हमने सोचा चल कर देखते हैं ये पार्ग डेली नगर निगम के द्वारा मेंटेन किया जा रहा है इस बड़े से बोट पे हमने देखा यहां बच्चों के खेलने के लिए बहुत सारे जूले ओपिन जिम, चिल्रन लाइब्रेरी, साइन्स एक्टिविटी रूम, म्यूजिकल फाउंटेन, मोगली फाउंटेन, फिश एक्क्वेरियम, एमपी थेटर और बहुत सारे प्लेइ के मजे लिए, और थोड़ी देर खेलने के बाद हम चिल्रन लाइब्रेरी की तरफ चले, तो पता चला कि भई, एक से दो यहां पे लंज टाइम है, तो चिल्रन लाइब्रेरी बंद है, मोगली फाउंटेन की तरफ गए, थोड़ा सा देखा, अच्छा लगा, पिर हमने दे हर्बल बाडर में क्या है, ओ, इसब गोल, यह क्या है, तुलसी, अपराजिता, यह क्या है, अच्छा, मीठी, नीम, ओके, अजवाइन, अजवाइन का पौधे हैं यहां पे, और देखते हैं, यहां क्या है, मोगरा, और यह आवला है, ओके, अच्छा जी, नीली, फिर हमने देखा है, फिश एक्क्वेरियम की तरफ गए, फिश एक्क्वेरियम में ऐसा कुछ खास नहीं था, सिर्फ एकी एक्क्वेरियम था, और बाकी सब बंद पड़े हुए थे, चिल्डरन पार्क से निकल कर हम वापस जनपताय और साउथ इंडियन हाई क्वालिटी वेजिटेरियन रेस्टोरेंट सर्वन भवन पहुँच गए, यहां हमने तीन प्लेट मसाला डोसा ओर्डर किया, मैं आपको इमानदारी से कहूँगा, यहां का डोसा बहुत ही लाचावाब और पिस्टी है, एक बार आप लोग यहां का डोसा जरूर जरूर ट्राई करिये, डोसा खाने के बाद हमने चनपत हेंडलू मार्केट में थोड़ी शॉपिंग करी और फिर घूमते घामते हमने आज की विजिट यहीं पर एंड करी, थैंक यू फॉर वाचिंग, बाई बाई